हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल द्रोणा एकेडमी पर। आज है पाँच नवंबर और पाँच नवंबर से करंट अफेयर्स के जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वो सभी आज हम इस वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए आइए शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो। आज का हमारा वीडियो का पहला क्वेश्चन है, अभी हाल ही में Formula One American Grand Prix का खिताब किसने जीता है? तो यह जीता है लुइस हैमिल्टन, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी सही है। लुइस हैमिल्टन ने Formula One American Grand Prix का खिताब जीत लिया है और यह उनका छठवां विश्व खिताब है। छठवां विश्व खिताब है। उन्होंने माइकल सुमाकर, जो जर्मनी के खिलाड़ी हैं, माइकल सुमाकर, इनके सिर्फ एक खिताब पीछे हैं। लुइस हैमिल्टन ब्रिटेन के खिलाड़ी हैं और ये मर्सिडीज़ की टीम की ओर से खेलते हैं। इनकी टीम में इनका साथ दिया था बाल्टेरी बोटास, जो कि फिनलैंड के खिलाड़ी हैं। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी प्राप्त होती है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। और प्रश्न दो है, हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने प्रमोटर हिस्सेदारी कम करके 40% पर नहीं लाने के कारण किस बैंक पर एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो यह रिजर्व बैंक ने लगाया है बंधन बैंक पर, यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी बंधन बैंक सही है। अब बंधन बैंक को केंद्रीय बैंक से 2014 में सामान्य बैंकिंग लाइसेंस मिला था और अगस्त 2015 से इन्होंने एक पूर्ण बैंक के रूप में कार्य करना शुरू किया था। रिजर्व बैंक ने इसी तरह एक सहकारी क्षेत्र की जनता सहकारी बैंक पर भी एक करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है और इसके अलावा जलगांव पीपल सहकारी बैंक पर भी 25 लाख रुपए का जुर्माना लगाया गया है। क्वेश्चन नंबर तीन है, हाल ही में भारत के किस राज्य में 24 घंटे से अधिक रुकने के लिए बाहरी लोगों को राज्य सरकार के पास अनिवार्य रूप से पंजीकरण कराना होगा? तो यह होगा ऑप्शन सी मेघालय, यानी कि इसका ऑप्शन सी सही है। मेघालय राज्य के मंत्रिमंडल ने अभी हाल ही में यह निर्णय लिया है। कैबिनेट ने एक नवंबर, मेघालय के कैबिनेट ने एक नवंबर 2019 को मेघालय निवासियों सुरक्षा और सुरक्षा अधिनियम M R S S A दो हज़ार सोलह में संशोधन को मंजूरी दी है। और यह मंजूरी क्या है? इस मंजूरी के तहत बाहर से आने वाले जो सैलानी या टूरिस्ट हैं उनको 24 घंटे से अगर ज़्यादा समय तक के लिए रुकना है तो उन्हें अपना रजिस्ट्रेशन सरकार के पास आवश्यक रूप से कराना होगा। अब बात आती है मेघालय की, तो मेघालय के मुख्यमंत्री हैं कॉनराड संगमा और मेघालय की राजधानी है शिलांग और मेघालय के उप मुख्यमंत्री हैं प्रेस्टोन टिनसोंग। तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी जानकारी प्राप्त होती है। आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जम्मू कश्मीर के पूर्व राज्यपाल सत्यपाल मलिक ने किस राज्य के राज्यपाल के तौर पर शपथ ली है? तो इन्होंने ली है गोवा के राज्यपाल के शपथ। तो यानी कि इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी सही है, गोवा। गोवा की राजधानी है पणजी और वर्तमान में गोवा के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं प्रमोद सावंत। प्रमोद सावंत, ठीक है। तो आपको गोवा के बारे में इतनी चीज़ें याद रखना है।
अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर पाँच, हाल ही में यूनिसेफ द्वारा चलाई गई किस पहल को महिला और बाल विकास मंत्रालय ने लॉन्च किया है? तो ये है युवा पहल। युवा पहल जो यूनिसेफ द्वारा चलाई गई है उसको महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा भी लॉन्च किया गया है। अब इस युवा पहल का उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि 10 से 14 साल तक के किशोर हेतु शिक्षा और कौशल विकास करना। इसके अलावा 2030 तक निजी क्षेत्रों के साथ कार्य करके 15 मिलियन युवा महिलाओं तथा 15 मिलियन युवाओं को इच्छुक आर्थिक अवसर प्रदान करना। साथ ही यह युवा पहल भारत में लिंगानुपात की चुनौती को भी कम करने में मददगार साबित होगी। अब बात आती है महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की, तो इसकी मंत्री कौन है? इसकी मंत्री है स्मृति ईरानी। स्मृति ईरानी जो है वो महिला एवं बाल विकास मंत्रालय की मंत्री हैं। अब दूसरा है, एक यहाँ शब्द है यूनिसेफ। अब यूनिसेफ क्या होता है? इसको अगर इंग्लिश में लिखें तो हम लिखेंगे यूनिसेफ। यूनिसेफ का फुल फॉर्म होगा United Nations United Nations International Children Emergency Fund, United Nation Children Emergency Fund. इसका मुख्यालय जो है, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है, न्यूयॉर्क में इसका मुख्यालय है। और वर्तमान में इसके जो अध्यक्ष हैं, वर्तमान में यूनिसेफ के जो अध्यक्ष हैं वो हैं Henrietta H Fore, Henrietta H Fore. इसको एच फोर के नाम से भी आप याद कर सकते हैं। तो आपको इस क्वेश्चन से इतनी सारी जानकारी प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, रोहित शर्मा किस पूर्व कप्तान को पछाड़कर भारत के लिए सबसे ज़्यादा टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच खेलने वाले खिलाड़ी बन गए हैं? तो रोहित शर्मा अभी एम एस धोनी को पछाड़कर सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय टी ट्वेंटी मैच खेलने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। धोनी ने अभी तक eighteen ninety eight T twenty match खेले हैं और रोहित शर्मा ने निन्यानवेवा मैच बांग्लादेश के साथ खेलकर यह रिकॉर्ड अपने नाम किया है। इस मामले में अब पहले नंबर पर रोहित शर्मा है और दूसरे नंबर पर महेंद्र सिंह धोनी है और तीसरे नंबर पर अठहत्तर मैच के साथ सुरेश रैना तीसरे नंबर पर है। अगर अंतर्राष्ट्रीय बात की जाए तो पाकिस्तान के पूर्व कप्तान शोएब मलिक 111 अंतर्राष्ट्रीय मैचों के साथ अभी शीर्ष पर है। अगला है क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में कौन से पुरुष टेनिस खिलाड़ी ने पुनः एटीपी रैंकिंग में प्रथम स्थान प्राप्त कर लिया है या हासिल कर लिया है? तो इसका सही आंसर है राफेल नडाल, यानी कि ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। राफेल नडाल रैंकिंग फर्स्ट पर आ गए हैं एटीपी की। अब एटीपी की बात आती है तो एटीपी होता क्या है यहाँ? एटीपी होता है association of tennis professionals. Tennis professionals का जो एक एसोसिएशन होता है उसको एटीपी कहते हैं। अब इसमें राफेल नडाल जो है वो फर्स्ट नंबर पर है, राफेल नडाल फर्स्ट रैंकिंग पर हैं। और सेकंड पे हैं नोवाक जोकोविच जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं, और राफेल नडाल जो हैं वो स्पेन के हैं, राफेल नडाल स्पेन के हैं।
और नोवाक जोकोविच सेकेंड नंबर पर हैं, जो कि सर्बिया के खिलाड़ी हैं। और इसमें जो रोजर फेडरर है ये थर्ड पर हैं और डी मेदवेदेव फोर्थ रैंकिंग पर हैं। तो ये शीर्ष चार खिलाड़ी हैं, इनमें फर्स्ट पे है राफेल नडाल। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में डेविस कप में पाकिस्तान के खिलाफ एक मुकाबले में किसे भारतीय टीम का कप्तान बनाया गया है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है सी, रोहित राजपाल। रोहित राजपाल पूर्व टेनिस खिलाड़ी हैं भारत के, वर्तमान में नहीं, ये पूर्व टेनिस खिलाड़ी हैं भारत के, जिन्हें डेविस कप में, डेविस कप जो पाकिस्तान के खिलाफ होना है उसमें सिर्फ एक मैच के लिए रोहित राजपाल को डेविस कप टीम का कप्तान बनाया गया है। अब ये डेविस कप क्या है? डेविस जो है जो federation in tennis federation, international tennis federation यानी कि I T F द्वारा कराया जाता है और ये टेनिस का वर्ल्ड कप है, टेनिस का वर्ल्ड कप कहलाता है, जो कि I T F international tennis federation द्वारा करवाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ, वर्ष 2020 में होने वाले फीफा अंडर 17 महिला विश्व कप का लोगो किसने लॉन्च किया है? तो इसका ऑप्शन सी सही है, किरण रिजिजू जी। केंद्रीय खेल मंत्री, खेल मंत्री किरण रिजिजू जी ने ये फीफा अंडर 19 अंडर 17 महिला विश्व कप का लोगो लॉन्च किया है। ये 2020 में भारत में खेला जाएगा और यह अभी तक का सेवन्थ फीफा वर्ल्ड कप है, सेवन, अंडर 17 महिला विश्व कप का। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, किस देश ने इतिहास में पहली बार टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैच में भारत को मात दी है? तो इसका सही आंसर है ए, बांग्लादेश। बांग्लादेश ने हाल ही में दिल्ली में खेले गए एक मैच में भारत को हराया है और यह भारत को बांग्लादेश ने पहली बार फर्स्ट टाइम हराया है। इससे पहले लगातार आठ बार भारत ने बांग्लादेश को हराया है। अब जो मैच खेला गया है दिल्ली में, तो जो दिल्ली का जो स्टेडियम है जिसे पहले फिरोज शाह कोटला मैदान कहते थे, फिरोज शाह, इसका नाम बदलकर अभी अरुण जेटली, अरुण जेटली मैदान नाम किया गया है, इसमें खेला गया था। यह दोनों टीमों के बीच टी ट्वेंटी प्रारूप का अब तक का एक हज़ारवां मैच अंतर्राष्ट्रीय मैच था। अब कल के प्रश्न का उत्तर, कल हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था कि भारत का पचासवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में होगा, इसमें किसे विशेष आइकन पुरस्कार देने की घोषणा की गई है? तो इसका सही आंसर है ऑप्शन सी, रजनीकांत को स्पेशल, स्पेशल आइकन अवार्ड देने की घोषणा की गई है। अब आज का प्रश्न है, हाल ही में केंद्र सरकार ने किन राज्यों के मानचित्र जारी किए हैं? तो आपका इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में देना है, तो जल्दी से आप कमेंट्स करके बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। थैंक्स।